ये लगबग दो हजार एक के असपास की बात है उस समय दिल्ली में एक व्यक्ति ने अपने आपको आगे बढ़ाने के लिए अपना नाम आगे बढ़ाने के लिए धम का सारा लिया और उसने एनॉंस्मेंट किया कि दस लाख लोग धम की दिखा लेंगे कहीं पढ़ लिया होगा उसमें पढ़ते पढ़ते कि बावा साब ने दसलाख लोगों की धम की दिखा दी तो दसलाख ही उसने टिकलेर कर दिये बिना किसी जैमीन पर बनाये पुराम की चुकि जो मेरे पता हैं उन्होंने जो यात्रा अपनी आरम की है वो 1956 के बाद से आरम की है तो उन्होंने हमें आदेश दिया कि जाओ इस आदमियों को साथ रहो क्योंकि से धम नहीं आता और जब तक ये धम का कायक्रम ना हो तब तक लोगों को सही तरह से बुद्धन सरण नम गच्छामी के बारे में बताओ तो हम अपना सारा काम धाम छोड़के उस व्यक्ति के साथ में लग गए और धम का जो रत निकला जो धम की जातरा थी उसमें 24 मिंटे साथ रहे हैं उसमें एक भंते होते थे भंते राहुल करके बुद्ध परिया राहुल था उनका नाम वह बिहार के बनते थे और बहुत जवर्जस थे उनकी जो कला थी बड़ी जवर्जस थी ज़्यादा पढ़े लेखे तो नहीं थे मगर समधार बहुत थे परिवार भी था उनका मगर वह परिवार शुड़के बिक्कू बन गए थे तो रत बनाया हुने जुगारबाजी से करके और रत पर चलते थे वह काई करम तो जैसे हुआ वैसे हुआ हो गया क्योंकि उसमें बड़ी सारी अक्षन आई क्योंकि वह व्यक्ति ना समज था उसने आनमभारण में सरकार के विरूद में कही सारी बातं कह दी जिससे के वह काई करम की जगए वगएरा लाश्ट मोम खेर, वो जो भनते थे, वो जगे जगे पूरे बहार में, पूरे जहारकर्ण में, पूरे जहां-जहां भी जाते थे, वहाँ जाते थे. तो कुछ लोगों ने कहा, बैकु जो हैं, इनको पूर अतर जूंसी धम नहीं आता, और उसकी आलोशना करने लगे जो किताबें पढ़ते हैं तो किताब पढ़ने वाले को बोलते हैं परियत्ती और जो रत पे घूंता है उसको बोलते हैं पठी-पठी यानि कि जो संधान्तिक है वो तो किताब पढ़ने वाला है और जो वहवारी के उसे बोलते हैं पटी-पत्ती तो जो भिकू थे वो पटी-पत्ती में माहिर थे पाली के सब्दें दोनों एक जी कुशन में माहिर थे वहवार में माहिर थे तो जब कई बार ऐसे विद्वान जो सिब कटाब पर क्या दे थे तो चर्चा का वैसे होता था तो हमसे कहते थे आप इनके साथ रहें आप इनको समझाइए तो मैं उनको कहता था कि उनकी समझ आप से ज़्यादा है वो वहाँ जा रहे हैं जहां लोग बुद्ध का नाम भी नहीं जानते वो ऐसे गाओं में जा रहे हैं अट्ट सीग मार पे, एट फोल्ड पात पे, जो सीग समाधी पर गया है, उस पे चाशा कर सकते हैं, बुद्धी बलास कर सकते हैं, मगर आप अपने गाउं भी नहीं चाह सकते हैं, पढ़ाने के लिए, आप अपने गाउं में जाईए और वहाँ पे आश्टांगी मार को पढ बंदा करते हैं, तो कैई जो परियत्ती वाले लोग हैं, जो ऐसे हैं, जो अपने आपको विद्वान मानते हैं, जिन्हों किताबें पढ़ी हैं, वो उनसे हिलक जाते हैं, कहते हैं कि ये सब्द ऐसे नहीं है, ये सब्द ऐसे नहीं है, तर असल कुछ सब्द उसमें पाली क जानते हैं अगर आप जादा जानते हो तो आपको पढ़ाना चाहिए आपको बताना चाहिए मगर अगर आप सामने पढ़ाने वाले को बीच में रोकर सबके सामने आपकी विदुता बताना चाहते हो और आप ये समझाना चाहते हो तो आप अबल दर्जे के मूर्ख हो, आप पड़े लेखे अबल दर्जे के घदे हो, आपको इतना सेंस नहीं है, अगर कुछ सामने वाले को बताना है, तो वो आप ही का परिवार का है, आप ही का भाई है, वो मेहनत कर रहा है, तो उसकी मेहनत को आपको अगर सलाम ना कर सको, और आपको अपनी विद्धा ही कहा नहीं है तो उसे फोन करके बता दो अलग से बता दो और बहतर तो यह होगा कि आपको खुदी लोगों को समझाना चाहिए अगर आपको इसी समझे कोई व्यक्ति जिसने खाली बुद्ध का नाम सीखा और वो किसी को जाके बताता है कि देखो बुद्ध का नाम में आज सीख क्या है और यह बुद्ध का नाम है वो व्यक्ति उस व्यक्ति से जादा अच्छा है जो बुद्ध की पूरी किताब पढ़के सो रहा है गर पे या किसी को जलील करने के लिए बुद्धी किताब के बारे बताता है यानि मैंने बुद्धी किताब पढ़ी और मैं आपको जलील करने के लिए कुछ बता हूँ तो मैं सबसे नाला एक आद्मी हूँ तो ऐसे नाला एक भरे पढ़े हैं और किसी को धम बता रहा है या पढ़ा रहा है तो उस व्यक्ति से सो गुने से ज़्यादा अच्छा है जो कितावें पढ़ पढ़ कर घर में बैठा हुआ है और उस नालायक्षा तो बलकुल अच्छा है जो कितावें पढ़ पढ़ कर उसके काम को रोक रहा है ऐसे व्यक्तियों को बंद कमरे में लेके जाना चाहिए जो भरी सवा में किसी टीचर को या किसी पढ़ाने वाले को परशान करते हैं और अंदर बंद कमरे में ले जाना चाहिए और एक मोटा कंबल लखना चाहिए उस कंबल को उस व्यक्ति को उपर डालना चाहिए और फिर उसके उपर धमदम कूदना चाहिए और फिर उसको धम सिखाना चाहिए वहीं कंबल में धमदम करते हुए कि धम ऐसा है ये नालाइक लोग हैं भगवान बुद्ध ने कितनी वार कहा है कि कोई हजार गाथा याद करके गुद्धी बलास करता हो उससे बहतर है कि कोई एक गाथा की प्रक्टिस करता हो कोई एक गाथा जानता हो और उसका भ्यास करता हो उससे अच्छा है कैई वार ऐसी घटना होई है कई भिक्कों उन्हें पूरा का पूरा पूरा परियत्ती रटके पूरा पूरा सिध्धान्त रटके जो भगवान गुद्ने देशा दी है और और भिक्कों पे वो अपनी बुद्धी मता जालते थे उनको कई बार फटका रहा है भगवान गुद्ने के वार उनको संझाया है के बार उनको डाटा भी है तो आप गिर्पया करके ऐसे जो लोग हैं आपको अगर धम बढ़ाना है और आप बावा साब के अनुवteilाई हैं और मानते हैं कि बावा साब कर्यूतारना है तो कम से कम लोगों को पड़ाएं और अगर नहीं पढ़ा रहे हैं तो set your mouth, अपना मुह बंद रखें आपको समझ में नहीं आता है तो उटके चले जाएं और अगर बुद्धी ब्लास करना है तो अपने घर में जाएं अपनी सीसे के आगे खड़े हो जाएं और सीसे का खड़े होके अपनी बुद्धी जाड़े महाँ पर बहुत तरीके हैं आप अपने वीडियो बना सकते हैं आप अपना ओरियो बना सकते हैं उससे लोगों की सेवा कर सकते हैं मगर बलाय महरवानी के आप किसी भी टीचर या किसी भी गुरू के काम को ना रोक एं चाहे वो उस समय गरत बता रहा है चाहे वो समया सही बता रहा है आप मैं समझ है तो बाद में बोलिए तुर ठिक कर लेगा उसको कोई जिद नहीं है कोई कलत बताने का शोक नहीं है अगर वो बता रहा है तो सही बता रहा है अगर जानकारी आते आते आती है मा के पेट से कोई सीख नहीं आता भगवान बुद्वी मा के पिट से सीखे नहीं आये थे बाबा सब अमबेट कर भी यहीं सीखे हैं सब ये जो टीचर हैं बड़ी मुस्किल से टीचर बड़े हैं अपना सारा काम छोड़ते हैं अपनी तफरी छोड़ते हैं अपना पैसा छोड़ते हैं तब टीचर बनते हैं इनको आप अगर डीमलाइज करेंगे तो जमाना आपका दुस्मन हो जाएगा लोग आपको कंबल डालके धूमधाम धूमधाम करेंगे आपके उपर साबधान रहिएगा और ऐसे लोगों को चनित कीजिए जो लोग बीच मे रोकते हैं उनको बताईए कॉन-कॉन लोग है ताकि लोग उनसे साफ धन रहे हैं उनको सभा में ना पुलाएं धन्यवाद। तो आपको liberty है आपको छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना right है इस पे कि हम इसको load कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद वुत्वं शरनं गर्चामे धंधंशरनं गच्छामे संधंशरनं गच्छामे